केंद्री ग्रिह मंत्रे ने देश की युवाओं को मादक पदार्फु किलग से बचाने के लिए सक्त कारवाई करने पर दिया जोड गार्जिस खणपना दिवस के अफसर पर राजधानी में तिन दिवसी राज्योसाब मनाया जाएगा जिलों में आज इतके जाएंगे एक दिवसी एक कारिकरव भाई बहन के सने का पर्व भाई दूज आज पुदेश भर में पारंपरी कुछ साह के साथ मनाया जा रहा है और पुदहन मंप्रियावास योजना से आकांग्षी जिला राजनान गाउं के कातुल बोड के ग्रामुनों का साकार हो रहा पक्के मकान का सपना नमस्कार आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार मैं हूँ शीतला शुकला आप समाचार विस्तार से ग्रिह मंत्री अमित शाह ने देश के हिवाओं को मादक पदार्थों की लट से बचाने के लिए सक्त कारवाई करने पर जोड दिया है विकल गुजरात की गांधीनगर में राज्जी के विभन इलाकों से जब्त के गए मादक पदार्थों को नश्ट किये जाने के अफसर पर आजित एक कारिक्रम को संबोधित कर रहे थे केंद्री मंत्री ने कहा कि मादक पदार्थों के खलाफ सरकार की कारवाई महतपूर्ण पड़ा उपर है और उसे बड़ी सफलता मिली है दिमक की तरफ हमारे देश की युवापिडि को खतम करने का काम कर रहा है तो दुसरी ओर नार्कोटीक्स के व्यापार से जो धन उपारजन होता है वो टेरूरिजम के पोशण का भी काम करता है दोनों धुष्टी से देश की युवापेडी को सुरक्षित रखना और देश के टेर्रिलिजम के विट पोशन पर एक करारा प्रहार करना ये दोनों धुष्टी से मैं मानता हूं कि लडाई को भारत सरकार की सभी एजन्सिया राज्य सरकार की सभी एजन्सिया और पूलिस न लेना पड़ेगा, लड़ना पड़ेगा और चितना पड़ेगा। तो हम जीतते हैं और अगर यहां भिखराव के साथ जमीर्टा के बगर इसको एक सामानिया अपराध मानकर अमारा एप्रोच रहता है तो ध्रब के ओपरिटर जीते हैं। अधिक मादक पदार्थ जब्त किये गए अंतराश्ट्री बाजार में इनके कीमत 20,000 करोड रुपए आ की गई है ग्रह मंत्री ने मादक पदार्थ नियंतरन ब्यूरो और पलिस से कहा कि वह इस अभ्यान में तटरक्षक पलिस और तटरक्षक बलों तथा नौसेना से मदद उन्होंने गुजरात और राजिस्थान के मादक पदार्थ नियंतरन ब्यूरो से कहा कि वह पाकिस्तान से लगती अंतराश्ट्री सीमा पर कड़ी नज़र रखे ताकि वहां से मादक पदार्थों की तसकरी नहीं हो सके श्रीयमित शाह ने कहा कि मादक पदार्थों की बिक्री से कमाया गया पैसा जादातर आतंकवादी गतिवी धियों में इस्तिमाल होता है ऐसे में यदि मादक पदार्थों पर सक्त कारवाई की जाए तो आतंकवाद से निपटने में काफी मदद मिलेगी ग्रीह मंत्री ने आज गुजरात के विभिने लाकों में जब्त के गए मादक पदार्थों को नश्ट के जाने का कारिक्रम ओनलाइन देखा मुखे मंत्री वुपेश बखेल ने दुर्खजिले के ग्राम बिलादी में अपने परिवार जनों और ग्रामेणों के साथ गौमाता की पुजा कर गौवर्धन पूजा का पर्व मनाया उन्होंने राउतनाचादल के साथ पारंपरिक वेश भूशा में राउतनाच कर कलाकारों का उत्साह वर्धन किया इस अफसर पर उन्होंने कहा कि लोकास्था का ये पर्व सभी के जीवन में नव उर्जा और बंधुत्व का संचार करें हर घर धन्धाने से परिपोन हो उन्होंने गुवर्धन पर्व को प्रकृति प्रेम और परोपकार का प्रतीक बताया और कहा कि प्रकृति की पूजा और संडक्षन आने वाली भावी पीडियों के लिए अती आवश्यक है इसलिए सभी को इस पर्व के मूल मंत्र का अनुसरन करना चाहिए मुख्य मंत्री बेलोदी स्थित कला मंच में ग्रामनों से रूबरू भी हुए अन्नकूट का त्योहार कलधार में कुटसा के साथ मनाया गया इसी कड़ी में दुर्गसिले की फिलाई में स्थित एक नीजी ट्रस्ट की ओर से अन्नकूट समारों का आयजन किया गया इस अवसर पर ट्रस्ट के सदस्य व्यूमपत दास ने बताय कि शद्धालू ने गौवर्धन परवत की प्रतिकूटी बना कर उसकी परिक्रमा की आज अम लोग गौवर्धन पुजा को मनाया है यहाँ गोवर्धन पूजा भगवान कृष्ण जो गोवर्धन परवत को उटाया उसको याद में जो हम लोग बनाते हैं और गोवर्धन ब्रजशैली में जो है उसको अन्नकूट बनाकर जो है लोग मनाते हैं ुसी तरह हम लोग यहां बिलाई में भी यहां गवर्दन-परवत को बनाते हैं, और उसको परिक्रमा भी करते हैं। तो हमारी यहां आज केक 15-60 кिलों का केक, और 15-150 किलों सुझी उपयोग करके इस अं-नकुट को बनाया है, और गोपुजा यह सब हो गया। राजधानी राईपुर सहित प्रदेश के विभिन जिलों में अनकूट पर कारक्रमों का आयोजन किया गया 36 गड इस्थापना दिवस के अफसर पर राजधानी राइपुर में त煮 आया जाएगा वहीं जिला मुख्यालों में एक दिवसी कारकौ्रम का आय। जिला मुख्यालों में एक नमबर को एक द्वसी कारेक्रम के आरतेसर के सम्मान प्रिषासन विभाग ने सबी जिला कलेक्टों को निर्देश जारी कर दी है इस दोरान कारिक्रम स्थल पर विभन विभागों की प्रदर्शनी लगाई जाएगी, इसमें राज्य सरकार की उपलब्धियों को विशेश रूप से प्रदर्शित किया जाएगा राज्य स्थापना दिवस के अफसर पर शाष के कारलेओं में रौशनी की जाएगी, वही जिलास्तर पर इस्थाने के लाकारों द्वारा एक नवंबर को एक दिवसिये सांस्कृतिक कारिकमों का आयोजन किया जाएगा किंद्री प्रत्यक्षकर बोर्ड ने आयकार अधिन्यम के अनुच्छेद 149 के उपनुच्छेद 1 के तहट वर्ष 2022 के लिए आयकार रिटन दाखिल करने के अंतिम्ति थी अगले महिने की 7 तारीख तक बढ़ा दी है बोर्ड की प्रस्विग्यप्ति के अनुसार ये समय सीमा उस वर्ष के लिए बढ़ाए गई है जिनके लिए अंतिम्ति थी इस महिने की 31 तारीख थी भाई बहन के इसने का पर्व भाई दूज आज प्रदीश भर में पारंपर एक उत्साह के साथ मनाया जा रहा है मासम जिले में भी बहनों ने भाईों का तिलक लगा कर आरती उतारी और उनके दिरगाई होने की कामना की वहीं भाईों ने भी बहनों को उपहार देकर सुरक्षा का संकल्प लिया पंडे तजय पंडे ने बताए कि भाई दूज को धार्मिक रितरिवाज के साथ मनाया जाने की परंपरा है इसका भाई बहन का तेवहर मनाने की यह है कि आज की दिन ये कार्थिक मास के जो क्या करते हैं ये सुकलपक्ष्टी दूतियात ही थी होती है उस दिन क्या करते हैं भाई अपने बहन के घर जाए और बहन उसका स्वगत करे उसको पाटे में बिठा कर बढ़िया चंदल लग प्रदेश के अने जिलों में भाई दूज का तेवहर मनाया जा रहा है आज के दिन भगवान चित्रगुप्त की भी पूजा अर्चना की जाती है राष्टगापी टीका करन अभिहान के तहट देश में अब तक 219 करोड 58 लाग से अधिक कोविड रोधी टीके लगाय जा चुके हैं स्वासमंत्रल ने बताया कि कल 1,222 लाग से अधिक टीके लगाए गए इसी दोरान 1112 लोगों में संक्रमण की पहचान की गई इस समय 20,821 लोगों का इलाज चल रहा है वही स्वास्थ होने की दर 98.7 प्रतिशत हैं कल 1,892 लोग संक्रमण मुक्त हुए अब तक 4,44,97,000 से अधिक लोग कोविड से स्वस्थ हो चुके हैं देश में अब तक 90 करोड से अधिक नमूनों की जाच की जा चुकी है कल करीब 1,44,000 नमूनों की जाच की गई इधर 36 गड में कोरोना संक्रमण के मामले में मामूली बढ़ात दर्ज की गई है बीते 24 घंटे में 23 नए वेक्तियों में संक्रमण की पुष्टी हुई है वही 47 लोगों को इलाज के बाद छुट्टी दे दी गई है प्रदेश भर में अभी कोरोना के 158 मरीजों का इलाज जारी है प्रदेश में औसत पॉजिटिविटी दर 1.75% है वही 9 जिलों में कोरोना का कोई भी मरीज नहीं पाया गया है केंद्र सरकार की आकांग्शी जिलों के ग्रामिन शेत्रों में रहने वाले लोगों के जीवन स्तर में सुधार के लिए अनेक योजनाई चला रही है इसी तरह आकांग्शी जिला राजनन गाउं के ग्राम पंचायत का तुल बोड भाटा गाउं में प्रधान मंत्री आवास योजना का लाब लेकर ग्रामिनों को पक्के मकान मिलने का सपना साकार हो रहा है। ये लोग कभी कच्चे मकानों में रहते जहां बारिश के दिनों में उन्हें रहने में काफी परिशानी होती थी। जिन हिद्गराहियों को प्रधानमंत्री आवास मिले हैं, उनका कहना है कि अब बारिश के दिनों में भी उन्हें कोई प्रिशानी नहीं हो रही है. जिन कल्यानकारी योजनाओ का लाब ग्रामिनों को मिल रहा है. एक महत्वपूर्ण योजन है जो जिसमें लगभक तीरपन हिद्गाहियों को आवास यूर्ण का लाप प्राप्त हुआ है जिसमें से अभी लगभक 28 हिद्गाहियों जो इस्थाई प्रतिक्षा सुची में नाम है जिनका जो अपने आवास की राहा भी भी देख रहे हैं साथ ही ग्राम सबसे अनमोदित लगभक 92 हिद्गाहियों का नाम जो है आवास प्लस में सम्मिलित है ग्राम पंचायत का तुल बोर्ड भाटा गाउं में करीब 400 मकान हैं जिन में तिरपन पक्के मकान प्रधान मंत्री आवास योजना के तहद बनाए गए हैं वही 28 हिद्ग्राही अभी प्रतिक्षा सुची में शामिल है भारते क्रिकेट नियंदरन बोर्ड BCCI के सचिव जैशाह ने घोशना की है कि भारत की महिला क्रिकेट खिलाडियों को भी पुरिश क्रिकेट खिलाडियों के बराबर फीस मिलेगी उन्होंने ट्वीट संदेश में बताए कि बोर्ड समान फीस नीती लागो कर रहा है और इस दिशा में ये पहला कदम है नई ववस्था के अनुसार महिला और पुरिश क्रिकेट खिलाडियों को टेस्ट मेंच के लिए 15 लाख रुपए एक दिवसी अंतरराश्ट्य मैचों के लिए 6 लाख रुपए और T20 के लिए 3 लाख रुपए फीस दी जाएगी दूरदर्शिन केंदर राइपर से प्रिसारित होने वाले है प्रादेशिक समाचार को आप यूट्यूब पर भी देख सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल 36 डीडी न्यूज पर प्रादेशिक समाचार उपलब्ध रहेगा यूट्यूब चैनल का लिंक और QR कोड आप स्क्रीन पर देख सकते हैं अपने Android फोन से QR कोड स्कैन कर आप 36 डीडी न्यूज लिंक पर जा सकते हैं इसके अलावा 36 डीडी न्यूज फेस्बुक और ट्विटर पर भी उपलब्ध है केंद्री ग्री मंत्री ने देश के हिवाओं को मादत पदार्थों की लट से बचाने के लिए सक्त कारवाई करने पर दिया जोड राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर राजधारी में तीन दिवस्य राज्योसव मनाया जाएगा जिलों में आजित किये जाएंगे एक दिवस्य कारिक्र भाई बहन के स्मेरी का पर्व भाई दूज आज पुदेश भर में पारंपरी कुछ साह के साथ मनाया जा रहा है और प्रधान मंत्रियावास योजना से आकांग्षी जिला राजनांदाओं के कातुल गोर के ग्रामनों का साकार हो रहा पक्के मकान का सपना इसी के साथ ये समाचार बुल्टेनी है समाप्तवा नमस्कार